नमस्कार। आने वाले समय में जेबीटी अभ्यर्थियों को होगी बड़ी मुश्किल। जो अभ्यर्थी जेबीटी करना चाह रहे हैं उनके लिए मुश्किल पेश आने वाली है, क्योंकि फीस बहुत ज़्यादा पे करनी पड़ेगी आपको। एजुकेशन से रिलेटेड जो भी न्यूज़ होती है हम आपको ज़रूर प्रोवाइड कराते हैं। आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कीजिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें आपके पास तुरंत पहुंचे। आइए शुरू करते हैं। सभी सरकारी डाइट में जेबीटी बंद। इक्कीस सरकारी डाइट हैं, सभी में जेबीटी बंद कर दी गई है, हरियाणा सरकार ने बंद कर दी है। केवल चार बाइट और दो गेटी में 400 विद्यार्थियों को ही मिलेगा सरकारी स्तर पर दाखिला। यानी सरकारी स्तर पर हम बात करें तो बड़ा कंपटीशन होने वाला है। केवल और केवल 400 विद्यार्थी ही सरकारी स्तर पर एडमिशन ले सकेंगे, उनकी फ़ीस कम होगी और बाकी सभी को ज़्यादा फीस पे करनी पड़ेगी। तीन सौ इक्यावन निजी कॉलेज हैं, उनमें लगभग उन्नीस हज़ार सौ सीटों पर दाखिला होगा, क्योंकि सरकार ने सभी इक्कीस सरकारी डाइट में जेबीटी बंद कर दी है। आइए जानते हैं क्या कहना है असिस्टेंट डायरेक्टर एकेडमिक एनसीईआरटी का, एन के वर्मा जी क्या कह रहे हैं। देखिए, विभाग की ओर से जारी किए गए नोटिफिकेशन के अनुसार सरकारी संस्थान डाइट में सिर्फ स्कूलों में नियुक्ति जो नियुक्त हैं शिक्षक, सिर्फ उनकी ट्रेनिंग कराई जाएगी, जेबीटी को ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी, यानी एडमिशन नहीं होगा। अब प्रदेश में जूनियर बेसिक ट्रेनिंग यानी जेबीटी सरकारी संस्थानों में नहीं होगी। अब विद्यार्थियों को बत्तीस गुना महंगे निजी कॉलेजों में जेबीटी करनी होगी, यानी उनको पच्चीस हज़ार आठ सौ रुपये और उससे भी ज़्यादा फीस देनी होगी। सरकारी स्तर पर केवल चार बाइट और दो गैटी संस्थानों में ही जेबीटी कराई जाएगी। प्रदेश के इक्कीस जिला स्तरीय संस्थानों में यह कोर्स बंद किया जा रहा है। इस पर विरोध करते हुए सरकार के फैसले का शिक्षक छात्र संघों ने कहा है कि जेबीटी के अधिकतर पद भरे जा चुके हैं, इस वजह से यह कोर्स सरकारी संस्थानों में करवाने की ज़रूरत नहीं है। वहीं अध्यापक संघ का कहना है कि जेबीटी के चौवालीस हज़ार दो सौ चौवालीस में से अठारह हज़ार एक सौ छियानवे पद खाली पड़े हैं, यानी कि सीधे सीधे ये अभ्यर्थी जो अब जेबीटी करना चाहते थे उनके हकों पर कुठाराघात है, क्योंकि जेबीटी अब जो करेंगे उनको ज़्यादा फीस देनी होगी और सरकारी स्तर पर लगभग ये बंद ही हो गया है। इसका कारण दिया गया है कि ट्रेनिंग होगी जो ऑलरेडी टीचर लगे हुए हैं उनकी, इस वजह से सरकारी संस्थानों में जेबीटी अब नहीं होगी। तो जेबीटी एडमिशन से रिलेटेड जो भी अपडेट होगी हम आपको ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। आप चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।